नमस्कार आप देख रहे हैं वीके न्यूज और मैं हूँ आपके साथ रतो भेंडारी वही जनहित के मुद्दे उठाने में भी हर राच्रे के कॉंग्रिस बाकी पार्टियों के मुकाबले कमजोर ही नजर आई है पार्टि की तरफ से लगतार बैठक कीच वाती है ताकि जनहित मुद्दों के साथ साथ कॉंग्रिस अपनी पहचान मजबूत कर पाए लेकिन हर बार की तरह कॉंग्रिस को निराश्रा ही हाथ लगती है क्योंकि पंजाब में उब्रा सियासी विवाद भी किसी से छिपा नहीं है अब चुनाव से पहले यूपी की राजनिती में कॉंग्रिस के अध्यक्ष रजे कुमार लल्लू के बयान से सियासी पारा एक बार फिर चड़ गया है कॉंग्रिस अध्यक्ष ने विरोधियों पर कड़ा प्रहार करते हुए कहा कि जो लोग पार्टी को कमजोर समझ रहे हैं वो किसी एचेंडा के तहत ऐसा जान भूच कर कर रहे हैं जो चुनावी पंडित कॉंग्रिस की तागत को नहीं जानते वो गलत फैमी के शिकार हैं आपको बता दे कि विरोधियों पर ये बड़ा हमला कॉंग्रिस अध्यक्ष ने राजधानी लखनव में हो रही पार्टी के एहम बैठक के दौरान किया था विरोधियों पर अध्यक्ष ने हमला बोलते हुए कहा कि ऐसे लोगों को कॉंग्रिस की जमीनी तयारी के बारे में कुछ नहीं पता है समाजवादी पार्टी या बीएसपी कोई विकल्प नहीं है बीजपी के खिलाव चुनावी मैदान में उतरने के लिए एक मात रुपाए अब कॉंग्रिस ही बचा है कॉंग्रिस अध्यक्ष में बेशवक इतने बड़े बयान अपनी तरफ से जारी कर दिये हैं लेकिन इस तरह के बयानों को जमीनी स्तर पर अब कॉंग्रिस अमल कैसे करीगी क्योंकि सपा एक नई सिरे से ब्रहमनों को साथने में जुड़ गई है तो वहीं बसपा भी मैदानी स्तर पर ब्रहमनों को साथने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही ऐसे में सवाल यही है कि क्यों कॉंग्रिस चुनावी मैदान में नदारत नजर आ रही है क्योंकि हाल ही में उबरे पंजाब के सियासी संकट को कैसे शांत कराया है वो सब के सामने है पंजाब से कॉंग्रिस नेता नवजोट सिंग से धू दिली राहूल गांधी से मुलाकात करनी भी आये थे लेकिन राहूल गांधी ने उनसे मुलाकात तक नहीं की जुसके बाद सवाल तो बहुत खड़े हुए लेकिन कॉंग्रिस ने ज्याद तर मामलों की तरह इस बार भी सिर्फ चुपी साधना ही सही समझा अब चाहे कॉंग्रिस अपनी मजबूती के लाग दावे ही कर ले लेकिन देश भर में कॉंग्रिस की स्थिति क्या है कैसी है ये किसी से चच्चपी नहीं ऐसे में कॉंग्रेस में छोटे स्तर से लेकर बड़े स्तर यानि के दिगजों में भी अब अंतरकला की स्तिती देखने को मिलती है पार्टी संगजन के रूप में तो कॉंग्रेस कमसोर है ही लेकिन देखने वाली अब बात ये होगी कि क्या अपनी मजबूती आने वाले यूपी चुनाव में पाटी दिखा पाईगी या नहीं क्योंकि हालात ये हैं कि पिश्टले लोकसभा चुनाव में तो कॉंग्रेस बस राय बरेली की सीथी बचा पाई थी यहां ससूनिया गांधी पी अध्यक्षें राहूल गांधी तक अमिठी से चुनाव हार गए थे